भारत और न्यूजीलैंड के बीच वनडे सीरीज का दूसरा मैच हैमिल्टन में खेला जा रहा है। यहां न्यूजीलैंड ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। सीरीज में टीम इंडिया शून्य एक से पीछे है। हैमिल्टन में भारतीय टीम का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। फिलहाल इस मैच पर बारिश का संकट छाया हुआ है। sanjusamson और shikhardhavan की जोड़ी ने सदी हुई शुरुआत करते हुए हुए बिना कोई विकेट खोए हुए चार दशमलव पाँच ओवर में बाईस रन बना लिए थे। तभी बारिश आ गई और खेल को रोकना पड़ा है। भारतीय टीम ने दूसरे वनडे में दो बदलाव किए हैं। sanjusamson और शार्दुल ठाकुर प्लेइंग ग्यारह से बाहर हैं। ऋषभ पंत की बल्लेबाजी पर इस समय सबसे अधिक चर्चा हो रही है और होनी भी चाहिए, क्योंकि जितने मौके उन्हें मिल रहे हैं उसके बाद भी उनका फ्लॉप शो जारी है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि उन्होंने टेस्ट मैचों में अपना लोहा मनवाया है, लेकिन वह टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर सके थे। इसके बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज के लिए उन्हें उप कप्तान बनाया गया, लेकिन वे यहां भी उम्मीद के मुताबिक खेल नहीं दिखा सके हैं। वैसे तो दो खिलाड़ियों का कंपैरिजन करना ठीक नहीं होगा, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं sanjusamson को देखते हैं तो बहुत दुख होता है, क्योंकि अच्छा प्रदर्शन करने के बाद भी उन्हें टीम से बाहर कर दिया जाता है। चलिए फिर भी जानते हैं पिछले कुछ मैचों में दोनों खिलाड़ियों का प्रदर्शन किस तरह का रहा है। दोस्तों, अगर आप भी sanjusamson को सपोर्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। भारत और न्यूजीलैंड के बीच वनडे सीरीज शुक्रवार से शुरू हुई। ऋषभ पंत पहले वनडे में तेईस गेंद पर पंद्रह रन बनाकर तेज गेंदबाज लॉकी फर्ग्यूसन की गेंद पर बोल्ड हुए और उन्होंने दो चौके लगाए। वे शुरुआत से ही लय में नहीं दिख रहे थे। इससे पहले टी ट्वेंटी सीरीज के दो मैच में उन्होंने छह और ग्यारह रन बनाए थे, यानी वे दौरे पर अब तक तीन मैच में बत्तीस रन ही बना सके हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात करें तो पंत ने जिम्बाब्वे के खिलाफ तीन और इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में छह रन बनाए थे। sanjusamson भी न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज के लिए टीम में थे, लेकिन टी ट्वेंटी में उन्हें एक भी मैच में मौका नहीं मिला। वनडे सीरीज के पहले मैच में उन्होंने अड़तीस गेंद पर छत्तीस रन बनाए, जिसमें चार चौके लगाए। उन्होंने पांचवें विकेट के लिए श्रेयस अय्यर के साथ चौरानवे रन की बड़ी साझेदारी करके स्कोर को दो सौ पचास रन के पार पहुंचाया। यानी उन्होंने न्यूजीलैंड में एक ही पारी में छत्तीस रन बना दिए, वहीं पंत तीन पारियों में यहां तक नहीं पहुंच सके हैं। sanjusamson के वनडे के रिकॉर्ड को देखें तो उन्होंने दस पारियों में छियासठ की औसत से तीन सौ तीस रन बनाए हैं, दो अर्धशतक लगाया है। स्ट्राइक रेट एक सौ पाँच का है। नाबाद छियासी रन की सबसे बड़ी पारी खेली है। वहीं पंत की बात करें तो उन्होंने पच्चीस पारियों में छत्तीस की औसत से आठ सौ पचपन रन बनाए हैं, एक शतक और पांच अर्धशतक लगाया है। नाबाद एक सौ पच्चीस रन सर्वश्रेष्ठ स्कोर है। दोस्तों, sanjusamson को लेकर आप लोगों की क्या राय है? क्या उन्हें बाहर बिठाना सही है या नहीं? कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।